आज मैं बहुत ही कम प्रोडक्ट से होने वाला मेकअप लेके आई हूँ। बहुत ही कम कम से come product se makeup होने वाला मेकअप है ये। ये आप तीज पर कर सकते हो और रक्षाबंधन आ रही है वो कर सकते हो आप, एज अ party makeup कर सकते हो और जिनकी नई नई शादी है वो भी कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कैसे करते हैं हम इस मेकअप को। तो hello guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? सबसे पहले अपने फेस वॉश कर लें अपने फेस को, और सबसे पहले जो हम मेकअप में यूज करते हैं वो हमें टोनर लगाना मोस्ट होता है। तो गाइस टोनर ज़रूर लगाएं। आपके पास टोनर है तो आप टोनर भी लगा सकते हैं और आपके पास टोनर नहीं है तो आप गुलाब जल लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं गुलाब जल थोड़ा सा अप्लाई करूँगी अपने फेस पर एज अ टोनर, क्योंकि ये मेकअप उनके लिए है जिन जो मेकअप ज़्यादा रखना पसंद नहीं करते हैं। तो ये देखिए, उसके बाद जो आपको मॉइस्चराइज़र ले लेना है, आप जो भी मॉइस्चराइज़र यूज करते हैं वो आप अप्लाई करें। और अब बारी आती है हमारी प्राइमर की। तो यहाँ पर हम प्राइमर यूज नहीं करेंगे, प्राइमर की जगह हम एलोवेरा जेल यूज करेंगे। तो ये देखिए, मैं थोड़ा सा जो है इसे लगा लूँगी एज ए प्राइमर। तो ये उनके लिए है जो मेकअप ज़्यादा रखना नहीं चाहते, यानी कि प्रोडक्ट ज़्यादा कैरी नहीं करना चाहते हैं, तो ये उनके लिए है मेकअप लुक। स्पेशली तीज आ रही है और रक्षाबंधन आ रही है तो आप उस पर भी ये लुक क्रिएट कर सकते हैं। तो अब बारी आती है हमारी आइज़ मेकअप की। तो आइज़ मेकअप करने से पहले गाइस आप फाउंडेशन या फिर कंसीलर लगाएं अपनी आइज़ पर। तो यहाँ पर मैंने स्विच विटी का कंसीलर लिया है और थोड़ा थोड़ा मैं अप्लाई करूँगी। Then इसके बाद हम इसको ब्लेंड करेंगे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। तो इसे अच्छे से जो है ब्लेंड कर लेंगे और उसके बाद कॉम्पैक्ट की हेल्प से इसको सेट करेंगे। तो ये देखिए, उससे क्या होगा, हमारे आइज़ मेकअप अच्छा लगेगा और नीट एंड क्लीन लगेगा। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर लैक्मे का ले लिया था कॉम्पैक्ट पाउडर। आपके पास जो भी है, जो भी प्रोडक्ट है, जिस भी कंपनी के हैं, आप यूज कर सकते हो। तो ये देखिए, और उसके बाद जो है अब मैं आईब्रो को फिल करूंगी। तो यहाँ पर मैंने आईब्रो पेंसिल है, ये लिप पेंसिल भी बोल सकते हैं और आईब्रो पेंसिल भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इससे इससे मतलब अपनी आईब्रो को फिल करूंगी। तो आपके पास कोई भी है, जो भी है आईब्रो पैलेट है तो आप उससे भी फिल कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको बता रही हूँ, एक ऑप्शन दे रही हूँ, क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ज़्यादा मेकअप रखना पसंद नहीं करते, तो ये उनके लिए है। और या फिर ज़्यादा कॉस्टली मेकअप लेना नहीं चाहते हैं तो ये उनके लिए है मेकअप। तो ये देखिए, मैंने जो है अपनी आईब्रो को फिल कर लिया है। ऐसे ही मैंने दोनों आईब्रो को फिल कर लिया था। और यहाँ पर मैंने न्यूड की ये आई शेडो पैलेट लिया है, आपके पास जो भी है आप वो लें। और इसमें से मैंने पर्पल कलर लिया है, उसे मैं हल्का हल्का सा जो है अप्लाई करूँगी अपने आईज़ पर। यहाँ पर मैं ज़्यादा हैवी आई मेकअप नहीं करने वाली हूँ, क्योंकि हमें ज़्यादा हैवी भी मेकअप नहीं करना है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा जो है बहुत ही इजी मेकअप लाई हूँ मैं ये आईज़ मेकअप भी। तो ये देखिए, मैंने जो है थोड़ा सा डार्क करके लगाया है अपनी एक आईज़ में, आप देख सकते हो। थोड़ा ये कॉपर सा कलर था जो मैंने लगाया था, और उसके ऊपर जो है मैं बताती हूँ कौन सा लगाना है।
तो ये देखिए मैंने कॉपर सा कलर लगा लिया है, इससे मैंने बेस बनाया है। और बेस बनाने के बाद यहाँ पर मैंने रेड सा था आ, सिमरी रेड था, वो मैंने इसके ऊपर लगाया है। तो मेरा जो आई मेकअप था बहुत अच्छा जो है बनकर बनकर कह लो या फिर लगकर तैयार हो गया था। ये बहुत ही कम जो है आई मेकअप बहुत ही कम प्रोडक्ट से होने वाला है। यानी कि हमें यहाँ पर ये नहीं कि ये कोड करना है, ये कोड करना है, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने दो ही सेट से जो है अपना आइस मेकअप कर लिया है। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा था और ये मेरी जो आउटफिट थी थोड़ा थोड़ा मैचिंग हो रहा था उससे भी। तो ये देखिए आप अपने आउटफिट के अकॉर्डिंग ही आइस मेकअप करें। तो यहाँ पर मेरा आइस मेकअप कंप्लीट हो गया था तो हमें आई लाइसिस लगानी थी तो उससे पहले हम जो है मस्करा अप्लाई करेंगे अपनी आइस पर। तो यहाँ पर मैंने ये स्विच विटी का मस्कारा लिया था, आपके पास जो भी है तो आप लगा सकते हैं। और उसके बाद फिर मैं यहाँ पर लाइनर भी लगाना ज़रूरी है, क्योंकि हम लाइनर इसलिए लगाते हैं क्योंकि हम आई लाइसेस लगाते हैं तो वो अलग अलग नहीं दिखती है तो इसलिए लाइनर लगाना ज़रूरी है। तो ये देखिए मैं आईलाइनर लगा लूँगी अपनी आइज़ पर। तो ये किस ब्यूटी की थी आईलाइनर मेरे पास? तो ये देखिए, और यहाँ पर मैं जो आई लगाऊँगी, ज़्यादा हैवी नहीं लगाऊँगी क्योंकि मेरा ये मेकअप भी हैवी नहीं है तो मैं हल्की वाली लगाऊँगी। आप अपने फेस के अकॉर्डिंग, अपने आउटफिट के अकॉर्डिंग और अपने मेकअप के अकॉर्डिंग आई लैसेस चूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, अच्छे से मैं ड्रॉ करूँगी आईलाइनर। और गाइस, ये मेकअप बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम प्रोडक्ट से और बहुत ही इजीली होने वाला मेकअप है। प्लीज़ ट्राई करना और मुझे बताना कि मेरा मेकअप कैसा लगा। तो यहाँ पर मैंने आई लैसेस लगा ली थी ऑफ़ कैमरा। तो ये देखिए, फिर से मैंने जो है स्विच विटी का कंसीलर लिया है। तो यहाँ पर हम कोई फाउंडेशन यूज नहीं करेंगे, ओनली स्विच विटी का कंसीलर या आपके पास जो भी कंसीलर है गाइस आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो स्विच विटी का कंसीलर लिया है, मैं इससे ही जो है आज मेकअप क्रिएट करूँगी। जैसे कि मैंने बताया है कि मैं यहाँ पर बहुत ही कम प्रोडक्ट यूज करने वाली हूँ, तो ओनली हम जो है कंसीलर से यहाँ पर बेस बना रहे हैं। आपके पास जो भी कंसीलर हो, फाउंडेशन हो, तो आप जो है इसे अप्लाई कर सकते हो। और आपको ज़्यादा थोड़ा आ, मतलब अच्छा सा लुक चाहिए और ज़्यादा हैवी मेकअप चाहिए तो आप डबल कोट कर सकते हो कंसीलर या फिर फाउंडेशन का। और यहाँ पर मैंने एक ब्यूटी ब्लेंडर लिया था, ये पूना स्टोर का ब्यूटी ब्लेंडर था और इसको मैंने अच्छे से गीला करके पहले ही रख लिया था। देन उसके बाद हम जो है अपने फेस को ब्लेंड करेंगे, मतलब कंसीलर को ब्लेंड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ब्लेंडिंग हमारी अच्छी थी और ब्लेंडिंग हमने अच्छे से कर ली है। तो यहाँ पर हम कॉम्पैक्ट से अपने फेस को, यानी कि अपने जो हमने कंसीलर लगाया है उसे हम सेट करेंगे। तो गाइस यहाँ पर हमारा जो बेस है वो बनकर रेडी है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा जो हमारा बेस बनकर तैयार था। और यहाँ पर ये स्विचविटी की पैलेट थी, ये टूट गई थी, लेकिन इसमें कंडोरिंग बहुत अच्छे कलर है, तो मुझे जो कि मुझे अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैं कंडोरिंग करूँगी अपने फेस को, कंडोरिंग करनी भी बहुत ज़रूरी है।
उससे क्या होता है, हमारा शेप अच्छा आता है, हमारे फेस का साफ दिखता है एकदम। तो ये देखिए मैंने ब्रश की हेल्प से मैंने आपको एक आइडिया दिया है कि आप ऐसे भी कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने जो है इसको किया है, then मैं दूसरे ब्रश से इसको ब्लेंड करूँगी। और गाइस आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर मैंने हैवी मतलब हैवी कंटूरिंग करी है, ऐसा कुछ नहीं है गाइस। ये थोड़ी देर बाद में अपना जो हमारा फेस होता है वो एब्जॉर्ब कर लेता है मेकअप को, तो थोड़ा हैवी कर कर जो है आप मेकअप किया करें, क्योंकि उससे थोड़ी देर बाद में आपको मेकअप का जो है प्रोफेशनल लुक आता है, यानी कि बाद में पता चलता है क्योंकि ये मेकअप एब्जॉर्ब कर लेती है हमारी स्किन। तो ये देखिए आप देख सकते हो ये हैवी कंटूरिंग नहीं है। तो ऐसे ही मैं दूसरी तरफ भी मैंने कर ली थी, नोच पे भी कर रही थी, फोरहेड पे भी करूँगी, अच्छे से मैं कंटूरिंग कर लूँगी। तो ये देखिए, और थोड़ी ही देर बाद में आप देख सकते हो क्योंकि हम इसे ब्लश ऑन भी लगाएंगे हम अपने फेस पर, यानी कि गालों पर, तो उसको हम ब्लेंड करेंगे तो ये अपना आप ही जो है हमारी कंडोरिंग अच्छे से सेट हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने ब्लश ऑन भी इसी पैलेट में से लिया था, सेम पैलेट में से अच्छे से, ये देखिए, और अच्छे से जो हम ब्लेंड करेंगे, ये देखिए कितना अच्छा लुक आया है। अब बताएं आप, ये देखिए। तो ऐसे ही गाइस आप जिस ट्रिक से मैं कर रही हूँ मेकअप, ऐसे ज़रूर करके देखें। जिन पर जिन्हें बिल्कुल भी मेकअप नहीं आता गाइस, वो भी आराम से इस मेकअप को क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पर अब बारी आती है हाइलाइटर की। तो ये मार्च कंपनी का जो है हाइलाइटर था, तो मैंने ये इसमें से पिक किया है। थोड़ा थोड़ा मैं अपने गालों पे लगाऊंगी, नोच पे लगाऊंगी, फोरहेड पे भी लगाऊंगी थोड़ा सा, ये देखिए, क्योंकि हाइलाइटर बहुत अच्छा आ, क्या बोलते हैं मेकअप का जो है मोस्ट पार्ट है, क्योंकि हाइलाइटर से ही हमारा फेस जो है हाइट होता है और अच्छा दिखता है। तो हाइलाइटर लगाना बहुत ज़रूरी है, ये देखिए। और हाइलाइटर कैसे बनाते हैं घर पर, इस पर भी वीडियो मैं लाऊंगी बहुत जल्दी। तो देखिए मैंने जो यहाँ पर स्विच ब्यूटी के फिक्सर से अपने फेस को यानी कि अपने मेकअप को फिक्स कर लिया है, क्योंकि फिक्स भी करना बहुत ज़रूरी होता है। और उसके बाद मैंने फिर से जो है थोड़ा थोड़ा सा हाइलाइटर अप्लाई किया है, ये देखिए। और अब जो है मैं आईब्रो के नीचे थोड़ा थोड़ा सा मैं हाइलाइटर लगाऊंगी, हल्का हल्का सा। उससे क्या होगा, हमारी आईब्रो बहुत अच्छे से जो है शेप में आएंगी। ये देखिए, तो हल्का हल्का सा मैं लगा लूँगी इसको, ये देखिए। और अब बारी आती है हमारे लिप की। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम शेप देंगे लिप को लिप पेंसिल की हेल्प से। और आप ऐसे भी लिपस्टिक को अप्लाई कर सकते हैं, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। लेकिन मेरा कहना ये है गाइस कि आप जो है लिप लाइनर की हेल्प से ही जो है लिपस्टिक लगाया करें, क्योंकि हम एक पतला सा बेस बना लेते हैं तो हमारी लिपस्टिक जो है काफ़ी टाइम लो टिकी रहती है। तो ये देखिए मेरा जो है मैंने लिप लाइनर से अपना एक छोटा सा मतलब क्या बोलते हैं हल्का सा बेस बनाया है।
लिप पर। तो उसके बाद मैंने जो है लिपस्टिक अप्लाई करूँगी तो उससे क्या होगा, हमारी लिपस्टिक का कलर बहुत अच्छा आएगा और हटेगी नहीं एकदम से, बहुत टाइम लो टिकेगी। तो आप ऐसे ज़रूर लगाया करें लिपस्टिक, काफ़ी टाइम लो जो है चलती है लिपस्टिक। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने स्विच विटी की लिपस्टिक ली थी, ये रेड कलर था इसका। तो ये देखिए मैंने ये अप्लाई कर ली है। और अब जो है थोड़ा सा मैं अपनी आईज़ के नीचे जो है ब्राउन सी पेंसिल ली थी मैंने, यानी कि लिप लिप पेंसिल थी ये, तो इसको मैं हल्का हल्का सा लगाऊंगी। और इसके ऊपर फिर मैं जो है थोड़ा सा जो मैंने आईज़ पर रेड कलर लगाया था, सिमरी रेड कलर, वो मैं इसमें हल्का सा लगाऊंगी। अभी मैं बताती हूँ। ये देखिए, तो मैं अच्छे से लगा लूँगी। इसके ऊपर ये मैंने एक ब्रश लिया है और ब्रश में जो है मैंने ये थोड़ा रेड सा कलर था वो मैंने अप्लाई किया है। तो उससे क्या होगा, हमारी आईज़ बहुत अच्छी दिखती हैं। और अब जो है मैं काजल अप्लाई करूँगी। ये लोकल ही काजल थी, एडीएस की का, काजल थी I think. तो ये मैंने अप्लाई कर ली है। काजल भी लगाने से जो है हमारी आंखें बड़ी दिखती हैं, तो काजल ज़रूर लगाया करें। ये देखिए, और अच्छे से जो है मैं इसको काजल को लगा लूँगी। और गाइस मेरा मेकअप पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें, और जो मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेने, और वीडियो को शेयर करना, सब्सक्राइब करना और वीडियो के वीडियो में कमेंट्स भी करना अच्छे अच्छे। तो ये देखिए गाइस मैंने फिक्सर लगाया था फिर से, और ये मेरा फाइनल लुक है। तो कैसा लगा मेरा मेकअप लुक तो बताना प्लीज़ कमेंट सेक्शन में। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।